हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, बहुत खुश होंगे। तो देखिए, मैंने चैप्टर सिक्स के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन लिए हैं और उनको हम सॉल्व करने वाले हैं। जैसे पहला क्वेश्चन तो मैंने लिया है, यहाँ पे दिया है डी ई समांतर बी सी है तो ई सी ज्ञात करना है। मतलब डी ई समांतर किसके है? बी सी के। तो हमको निकालना क्या है? हमको ई सी निकालना है। तो ई सी हमारा ये है, हमारे पास ए डी दिया गया है, बी डी दिया गया है और ए ई का मान भी दिया है, हमको ई सी निकालना है। तो सबसे पहले इसको निकालने के लिए आपको आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय, जिसे थेल्स प्रमेय भी कहते हैं, ये पता होना चाहिए। तो थेल्स प्रमेय 6.1 में आपके दी गई है, आप उसको एक बार पढ़ सकते हैं। यदि किसी त्रिभुज की एक भुजा के समांतर अन्य दो भुजाओं को भिन्न भिन्न बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने के लिए एक रेखा खींची जाए तो ये अन्य दो भुजाएं एक ही अनुपात में विभाजित हो जाती हैं। मतलब जैसे यहाँ पे हमारे पास एक त्रिभुज है, हमने इस रेखा को खींचा है इस त्रिभुज की इस भुजा के समांतर, और ये अन्य दो भुजाओं को अलग-अलग बिंदुओं पर क्या कर रही है, प्रतिच्छेद कर रही है। तो ये दोनों भुजाएं जो हैं समान अनुपात में विभाजित हो जाती हैं। ठीक है, तो इस प्रमेय को आपको याद कर लेना है, समझ लेना है, क्योंकि ये बनेगी तभी आप इस क्वेश्चन को लगा सकते हैं। तो इस प्रमेय के अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा, इस प्रमेय के according A D upon D B जो है इसका अनुपात बराबर होगा ए ई अपान ई सी के। मतलब हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, हल, यहाँ पे हल लिखो आप, हम लिख सकते हैं। पहले तो आपको ये बता देना है, ठीक है, प्रमेय बताना है, उसके बाद लिखना है ए डी बटे डी बी बराबर ए ई बटे ई सी, और जो जो मान आपको पता है वो बता सकते हैं। ठीक है, दिया क्या है कि ए डी का मान है एक दशमलव पाँच और बी डी का मान है तीन सेंटीमीटर, ए ई का मान है एक सेंटीमीटर और ई सी हमको निकालना है, ये आप बताना है आपको। ठीक है, उसके बाद ये सारे मान जो दिए गए थे वो रख देना है। जैसे ए डी का मान था एक दशमलव पाँच और बी डी का मान कितना था, बी डी का मान था तीन, ये तीन रख दो। फिर ए ई का मान था वन, ठीक है, और ई सी का मान क्या था, ई सी का मान हमको पता नहीं है तो ई सी की जगह ई सी ही लिख सकते हैं। ठीक है, उसके बाद यदि कुछ डिवाइड हो रहा हो, जैसे इसका पॉइंट हटाएंगे तो यहाँ पे एक ज़ीरो बढ़ जाएगा। ठीक है, ये पंद्रह, यहाँ एक ज़ीरो बढ़ जाएगा, मतलब ये हो जाएगा तीस। क्या लिख सकते हैं इसको, पंद्रह बटे तीस। इधर क्या था, वन अपन ई सी, पंद्रह से कट जाएगा, पंद्रह एक कम पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस। ठीक है, तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मतलब तिर्यक गुणा करते हैं तो कितना मिलेगा हमको, ये मिलेगा ई सी बराबर, देखो यहाँ पे एक लाइन आप ये लिख सकते हैं, यहाँ कितना बचा एक बटे दो, और इधर क्या बचा इसी बचा ना, तो इसी का गुणा वन के साथ करेंगे तो इसी मिलेगा, और दो का गुणा वन के साथ करेंगे तो दो। ये सारे मान सेंटीमीटर में थे इसलिए ये सेंटीमीटर में आ जाएगा, तो इसी का मान कितना मिल गया दो सेंटीमीटर। तो इस तरह से आपको क्वेश्चन लगाना है, बहुत इजी है और इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। Okay, thank you.